हेलो एवरीवन, मेरा नाम है उत्कर्ष और मैं Central Bank of India में काम करता हूँ। मेरी Rural Postings चालू हैं for the next one year और इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो सारी चीज़ें जो मैं अपने डेली लाइफ में करता हूँ। तो सबसे पहले मैं ये बालकनी का व्यू आपको दिखाता हूँ। बारिश का टाइम है इसलिए मौसम बहुत अच्छा है। तो सबसे पहले जो लोग सेलेक्ट हुए हैं उनकी ज्वाइनिंग्स आ गई हैं, तो good luck for future. And also ये वीडियो एक कोलैब है OSWAAL BOOKS के साथ। सुबह उठते ही सबसे पहले मैं अपनी चाय बनाता हूँ किचन में जा कर के। जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी good luck, exams are coming up, all the best. ये मेरी चाय रेडी। सो गाइज, अपनी चाय के साथ इस टेबल पे मैं स्टार्ट करता हूँ अपना डे, जहाँ पे मैं for the next two hours जो भी काम मेरा होता है पढ़ाई का, एडिटिंग का या फिर और कुछ भी कुछ सीखने का, वो सब काम मैं यहाँ पे करता हूँ सुबह के दो से तीन घंटे में, जो मेरे डे का सबसे प्रोडक्टिव टाइम होता है। अपने सुबह का टाइम कंप्लीट करने के बाद मैं जाता हूँ डायरेक्टली इन द किचन, जिसका मेकिंग का मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया है वो मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। Most of the times breakfast के लिए मैं एक पर्टिकुलर शेक बनाता हूँ, या तो बनाना शेक या मैंगो शेक। मैंगो का टाइम चल रहा है इसलिए इस टाइम पे मैं मैंगो शेक ही बनाता हूँ। इसको बनाने का तरीका ऐसा है कि इसमें मैंगो या फिर बनाना यूज़ करता हूँ मैं, उसके बाद ड्राई फ्रूट्स, सीड्स और जो भी बेरीज़ हैं वो सारे डालता हूँ मैं। उसके बाद ये मेरा शेक बन जाता है और काफ़ी हैवी शेक है ये, और ब्रेकफास्ट के लिए मेरे लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो एक ये दिक्कत है Rural Postings में दैट जो भी फैसिलिटीज़ हैं वो लिमिटेड हो जाती हैं, उसका आपको बहुत ध्यान देना होता है। और साथ में जब भी इंडिपेंडेंट आप होते हैं तो मैक्सिमम ऐसी चीज़ें होती हैं जो करनी पड़ती हैं खुद से, but at the same time ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस भी है। उसके बाद जैसा आप देख सकते हो मैं ब्रांच के लिए डायरेक्टली निकल जाता हूँ रेडी होकर के, और ये थोड़ी सी आउटर पोस्टिंग से सात आठ किलोमीटर मुझे मार्केट एरिया से जाना पड़ता है, जो ऑलरेडी एक टाउन एरिया टाइप की जगह है। उसके बाद मैं पहुँचता हूँ ब्रांच। ब्रांच का कुछ व्यू मैं आपको दिखाता हूँ। तो वहाँ पे जो भीड़ और काम होता है वो ऐसा ही होता है, कुछ पर्टिकुलर डिफरेंस होता है काम में जो रूरल और अर्बन पोस्टिंग्स में रहता है। उसके बारे में मैं आपको बाद में किसी वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। और ये ब्रांच के बाहर का व्यू है मेरा। ब्रांच में काम कंप्लीट होते ही मैं निकल जाता हूँ घर के लिए। कभी-कभी मार्केट में थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं, कोई सामान लेना है या फिर कभी कभी चाय के लिए। तो इस जॉब को करने के लिए एक चीज़ बहुत श्योर है कि टाइम मैनेजमेंट आपको बहुत अच्छे से सीखना होगा, और अगर आपने गड़बड़ी की तो आप बिल्कुल भी टाइम नहीं निकाल पाओगे किसी भी काम को करने के लिए।
तो घर पहुंचते ही सबसे पहला काम मैं ये करता हूँ कि नेक्स्ट डे के लिए थोड़ी सी वीडियो एडिटिंग करता हूँ। उसके बाद मैं करता हूँ वर्कआउट। वर्कआउट का फुटेज मेरे पास बहुत क्लियर नहीं है, ये मैंने रिकॉर्ड किया था, तो ज़्यादा नहीं, आधे घंटे के लिए मैं वर्कआउट करता हूँ। उस, उसके बाद अगेन मैं थोड़ा सा अपने टेबल पे बैठता हूँ और पढ़ाई करता हूँ। शायद आपने पहले वीडियोस में देखा होगा मुझे म्यूज़िक बहुत पसंद है, तो आफ्टर डिनर ये मैं अपने गिटार या किसी भी इंस्ट्रूमेंट के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करता हूँ। तो एक ट्यून भी मैं आपको सुना देता हूँ, आप गेस करना ये कौन सी म्यूज़िक है। इसके पहले मैंने जैसा आपको बताया था, ये वीडियो एक कोलैब है OSWAAL BOOKS के साथ। तो उन्होंने मुझे तीन बुक्स ये भेजी हैं जो कि एक कॉम्बो है रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इंग्लिश की बेसिक्स के लिए। जब भी मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसके बाद मैंने कुछ टाइम इन बुक्स के साथ स्पेंड किया है और मैं एक छोटा सा रिव्यू देना चाहूँगा इन बुक्स का। तो स्टार्टिंग ऑफ मैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के साथ बताऊँ तो बैंकिंग के साथ साथ एसएससी के लिए भी जो बेसिक्स और एडवांस मैथ्स के चैप्टर्स हैं वो सारे इसमें दिए हुए हैं। ओवरऑल पूरा पोर्शन कवर किया गया है। रीजनिंग में बहुत अच्छे अच्छे टेबल्स के साथ इन्होंने डिफ्रेंशिएट किया है जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं रीजनिंग को समझने के लिए। और इंग्लिश की भी बुक बहुत अच्छी इसलिए हो जाती है कि बहुत प्रिसाइज प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ है ये बुक। तो ओवरऑल मैं इसके बारे में यही बताना चाहूँगा, आपको कुछ ऐसा मटेरियल चाहिए जो आपके पास हमेशा हो रिवीजन के लिए या समझने के लिए, तो उसके लिए मैं आपको ये बुक्स रिकमेंड करूँगा। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आपको ख़रीदना है तो आप जाके वहाँ पे ख़रीद सकते हो। सो, जैसा कि एक ये वीकेंड था, लेट नाइट शो और एक कॉफ़ी के साथ मैंने किया अपना डे कंप्लीट। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks.